Morning class 4 students. Today we will read English chapter 16 that is Rapunzel 2. ये आप सब जानते हैं कि this chapter is continuation of last chapter 15. So uh, till now we have read about the beautiful girl Rapunzel जो कि एक um, जो विच होती है एन्चेंट्रेंस जो थी उसने उसको एक टावर में कैद करके रखा हुआ था और एक जो किंग सन है वो उसकी मीठी आवाज़ से बहुत खुश हो रहा था और उसको मिलना चाहता था। So let's start reading. If someone tries to do something bad against a good one, he or she always faces failure. अगर कोई कोई भी किसी के लिए भी आ, कुछ बुरा करना चाहता है, something bad against a good one, किसी अच्छे इंसान के लिए कुछ बुरा कोई करना चाहता है तो he or she always faces failure. तो उस इंसान को हमेशा फेलियर कभी ना कभी फेस करना पड़ता है। एन्चेंट्रेंस ने क्या किया, उस प्यारी सी बच्ची को उसके पेरेंट्स से छीन लिया और उसको कैद करके रख दिया, है ना। तो वो वो उन अच्छे लोगों के साथ गलत कर रही थी, तो उसे फेलियर फेस करना था। बट how, तो हम पढ़ेंगे। The enchantress try to separate the prince from Rapunzel. Do you think she could? और नाउ अब वो क्या है, वो प्रिंस से भी उसको सेपरेट करना चाह रही थी। तो हम देखते हैं कि क्या वो कर पाती है। Rapunzel, Rapunzel, let down your hair to me. तो प्रिंस बोलता है कि रुपेंजल, रुपेंजल अपने बाल नीचे करो। Immediately the hair fell down and the king sons climbed up. और बाल वो नीचे करती है और जो राजकुमार है वो ऊपर चढ़ने लगता है। At first Rapunzel was terribly frightened when a man such as her eyes had never yet beheld came to her. कि उसको फ्राइटन, she got frighten, वो डर जाती है। क्यों? क्योंकि एक उसने कभी देखा ही नहीं था, उसने एन्चेंट्रेंस के अलावा और किसी को देखा ही नहीं था कि एक मैन जो है और, और वो भी ऐसा जिसको देखते ही उसे अच्छा लग रहा था, है ना। Her eyes had never yet beheld, उसने कभी देखा ही नहीं थे, नहीं था जिसको, और वो केम टू हर, वो उसके पास आया। But the king son began to talk to her quite like a friend. लेकिन वो जो किंग सन है वो कैसे बात कर रहा था, राजा का बेटा उसके साथ बिल्कुल एक फ्रेंड की तरह बात कर रहा था, एक दोस्त की तरह बात कर रहा था। He told her, उसने उसको बोला that he told her that his heart had been so stirred that it had let him have no rest. उसने कहा कि तुमने मेरे हार्ट में ऐसा स्टर कर दिया है, ऐसी तरंगे उत्पन्न कर दी हैं that it had let him no rest, और मेरे दिल को कोई चैन नहीं मिल रहा है। And he had been forced to see her, और मेरे दिल ने, मेरे हार्ट ने, क्योंकि मैंने तुम्हारी मीठी आवाज़ सुनी और तुमको देखा तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे तुमसे मिलना चाहिए, और मेरे दिल ने, मेरे दिमाग ने मुझे फोर्स किया, मजबूर किया। Then Rapunzel lost her fear. ऐसी अच्छी बात है, इतनी पोलाइटली उसने बात किया, तो ये सब सुन के रपुंजल को उससे जो डर था वो ख़त्म हो गया। When he asked her if she could If she would take him for her husband, she saw that he was young and handsome. जब उसने उससे पूछा कि वुड you marry मी, क्या तुम आ, मुझे अपने पति के रूप में स्वीकार करोगी, तो उसने देखा yes he was young and handsome. तो उसने सोचा he will love me more than old Dame Gothel does. तो उसने ये सोचा कि ये इसकी बातों से ऐसा लग रहा है कि ये मुझे जो ओल्ड एन्चेंट्रेंस है उससे ज़्यादा प्यार करेगा। एंड she said yes, और ये सोच के उसने हाँ बोल दिया। And laid her her hands in his, और अपना हाथ जो है उसके हाथ में दे दिया। She said I will willingly go away with you but I do not know how to get down. उसने कहा कि विलिंगली मैं अपने मन से तुम्हारे साथ जाना चाहती हूँ, गो अवे विद you, मैं तुम्हारे साथ जाना चाहती हूँ, बट लेकिन I don't know how to get down, लेकिन मुझे नहीं पता कि मैं नीचे कैसे आऊँ। Bring with you a thread of silk every time that you come and I will weave a ladder with it. उसने बोला, फिर उसको उसके दिमाग में एक आइडिया आया और उसने बोला कि जब भी तुम मुझसे मिलने आओगे, जब भी मिलने आओगे, bring with you a thread of silk, तो एक सिल्क का धागा लेते आना हर बार, every time that you come, जब भी आते हो। And I will weave a ladder with it, और मैं इससे एक सीढ़ी जो है वो वीव कर दूँगी, मतलब बुन दूँगी। And when that is ready I will descend, और जब वो तैयार हो जाएगी I will descend and you will take me on your horse, तो मैं यहाँ से नीचे उतर आऊँगी और तुम मुझे अपने साथ अपने घोड़े पर ले जाना। They agreed that until that time she he should come to her every evening, और उन्होंने ये एग्री कर लिया और उसके बाद उसने बोला that until that time कि तब तक he would come to her every evening, कि वो हर शाम उससे मिलने आया करेगा। For the old woman came in day, लेकिन एक दिन वो ओल्ड वुमेन आ जाती है। The enchantress knew nothing of this, लेकिन एन्चेंट्रेंस को इसके बारे में कुछ पता नहीं था। Until once Rapunzel said to her, लेकिन एक दिन रपुंजल ने उसको बोला, tell me Dame Gothel how it happens that you are so much heavier for me to draw up than the king's young son. तो उसने उसके मुँह से ये बात निकल गई, रपुंजल के मुँह से ये बात निकल गई कि हे डे, ओ मुझे बताओ डेम गोथेल कि ऐसा क्यों है कि तुम मुझे अपने बालों से जब मैं खींचती हूँ तुमको तो तुम भारी लगती हो, लेकिन जो राजकुमार है उसे जब मैं ड्रॉ अप करती हूँ, ऊपर की तरफ खींचती हूँ तो वो नहीं लगता। So Dame Gothel was heavier, she was heavier, वो भारी थी, है ना। He is with me in a moment, कि वो तो मेरे पास एक मोमेंट में आ जाता है, इतनी जल्दी आ जाता है। आ you wicked young child, उसने कहा ओ तुम धूर्त शैतान लड़की।
Cried the enchantress enchantress ने बोला What do I hear you say ये मैंने तुम्हारे मुँह से क्या सुना? I thought I have separated you from all the world and yet you have deceived him क्योंकि एन्चेंट्रेंस को क्या लगता था? एन्चेंट्रेंस को लगता था कि उसने उन दोनों को सेपरेट कर दिया है है ना? और बिल्कुल उनकी दुनिया अलग अलग कर दी है। And yet you have deceived me लेकिन तुमने तो मुझे डिसीव किया, मुझे धोखा दिया। In her anger she clutched Rapunzel's beautiful tresses और गुस्से में इन एंगर गुस्से में उसने क्लच मतलब काट दिया क्या? रुपेंजल के ब्यूटीफुल ट्रेसेस उसके जो ब्यूटीफुल बाल थे वो काट दिए। Wrap them twice round left her hand और उनको उसके लेफ़्ट हैंड में राउंड कर लिया। She seized a pair of scissors with the night and snip snip they were cut and cut off and the lovely braids by on the ground तो वो क्या करती है? क्लच मतलब सॉरी उसने उन, उसके बालों को अभी क्लच कर लिया था, पकड़ लिया था और अपने लेफ़्ट बाजू पे उनको लपेट लिया था, ऐसे रैप कर लिया था। और फिर उसने क्या किया? एक कैंची पकड़ी राइट हैंड से और स्निप स्निप और काट दिया। एंड they were cut और बाल कट गए थे। And the lovely braids by on the ground और जो लवली जो चोटी, इतनी सुंदर चोटी थी वो ज़मीन पर आकर गई थी, गिर गई थी। She was so pitiless that she took poor Rapunzel into a desert where she had to live in a great grief and misery और वो इतनी बुरी थी, इतनी निर्दयी थी कि वो उसको कहाँ ले गई? बेचारी रुपेंजल को एक डेजर्ट में ले गई, जहाँ पर उसको दुख और मिजरी में रहना पड़ता। On the same day that she cast out Rapunzel however the enchantress fastened the braids of her of hair which she had cut off to the hook of the window. When the king's sons came and cried, Rapunzel, Rapunzel, let your hair to me. She let the hair down. तो उसने फिर क्या किया? उसी दिन उसने कहा कि वो उसको डेजर्ट में ले जाएगी। लेकिन उसी दिन उसने क्या किया? जो she cast out Rapunzel उसने क्या किया कि उसने रुपेंजल के जो बाल काटे थे उनको विंडे विंडो के हुक में टांग दिया, है ना? और जैसे ही राजकुमार ने आके कहा Rapunzel Rapunzel let your hair to me कि अपने बाल मुझे दो तो उसने वही वाले बाल जो हैं वो उसको दे दिए थे, जो हुक पे मतलब जो झूठी कटी हुई चोटी थी वो दिखा दी। The king son ascended but instead of finding his dearest Rapunzel he found the enchantress तो उसने रुपेंजल को तो भेज दिया था डेजर्ट में, लेकिन खुद वहाँ आ गई थी और रुपेंजल की चोटी उसको दे दी, जिसको चढ़ के किंगसन आ गया तो फिर उसने वहाँ पे किसको पाया? रुपेंजल तो वहाँ नहीं थी, उसने एन्चेंट्रेस को पाया who gazed at him with wicked and venomous looks. तो उसने क्या किया, उसने वो उस जब राजकुमार आ गया तो उसने उसको गेज, गेज मतलब उसको घूरा, है ना, उसको घूरा कैसे, with wicked and venomous. Venomous होता है जहरीले, मतलब उसने बहुत ही बुरी तरीके से विद विकेड, बहुत ही शैतानी और बहुत ही जहरीले लुक उसको दिया, है ना। आहा, she cried mockingly, उसने कहा कि आहा, मतलब उसने कहा कि अरे अब तुम पकड़ में आए हो। You would fetch your dearest but the beautiful bird sits no longer singing in the nest. The cat has got it and will scratch your eyes as well. Rapunzel is lost, you will never see her again. तो उसने क्या कहा कि ओ तुम तो अपनी प्यारी बर्ड को देखने आए थे, मतलब अपनी प्यारी बर्ड मतलब वो रुपेंजल को बोल रही है कि you would fetch your dearest, कि तुम अपनी डियरेस्ट को मिलने आए थे, लेकिन बट the bird जो जो तुम्हारी रुपेंजल थी वो यहाँ पर नहीं गा रही है, अपने इस नेस्ट में नहीं है, मतलब वो उसको आ, मतलब बता रही है, जबकि वो बर्ड नहीं है, वो रुपेंजल है और वो नेस्ट नहीं था, वो टावर था, पर उसने उसको ऐसे कविता के फॉर्म में बोला कि वो उसके बर्ड में नहीं है और उसको कौन ले गया कि कैट हैज़ गोट it. वो अपने आप को कैट बोल के कह रही है कि कैट हैज़ गोट it, कि मैंने उसे छुपा दिया, and will scratch out your eyes as well, और मैं तुम्हारी भी आँखें नोच लूँगी, कि रुपेंजल जो है वो चली गई है और तुम उसे कभी नहीं मिल सकते। The king son was beside himself with pain, तो जो किंग का सन था उसको बहुत दुख हुआ, बहुत पेन हुआ उसे। And in his despair he leapt down from the tower, और उसने निराशा में वो जो टावर था वो छोड़ दिया। He escaped with his life but the thorns into which he fell pierced his eyes. और मतलब उसने अपनी जान तो बचा ली, लेकिन जिन कांटों के ऊपर वो गिरा था उससे उसकी आँखों में छेद हो गए, पियर्सिंग हो गया, है ना। He wandered quite blind about the forest, ate nothing but roots and berries. तो वहाँ पे वो घूमने लगा, अब उसकी आँखें चली गई थी तो वो जंगल में इधर उधर ऐसे ही घूमने लगा और कुछ नहीं खा रहा था, बस कुछ जड़ें खा लेता था या कुछ बेरीज खा लेता था। He did nothing but lament and weep over the locks for his dearest wife. तो उसने और कुछ नहीं किया, मतलब उसको इतना धक्का लगा, इतना वो निराशा में हो गया था कि वो इधर उधर घूमने लगा और बस बस जीवन चलता रहे इसके लिए वो कुछ खा लेता था थोड़ा बहुत, पर और निराशा में रिग्रेट, लेमेंट मीन्स रिग्रेट, मतलब पछतावा और रोता रहता था ओवर the logs of, क्योंकि उसकी जो डियरेस्ट वाइफ थी, जो रुपेंजल थी, वो उस उससे बिछड़ गई थी। Thus he roamed about in misery for some years, और वो इसी तरह कुछ सालों तक मिजरी में यूँ ही रोम मतलब घूमता रहा। And at length came to the desert where Rapunzel with the twins to which she had given birth to a boy and a girl lived in wretchedness. तो फिर वो ऐसे ही इधर उधर टहलता टहलता वो एक दिन उस डेजर्ट में पहुँचा बहुत सालों के बाद, जहाँ पर रुपेंजल थी। और विद द ट्विंस, किसके साथ? दो ट्विंस के साथ, दो बच्चों के साथ। कौन कौन थे जिसको रुपेंजल ने बर्थ दिया था? एक बॉय था और एक गर्ल थी। लिव्ड इन रेच्ड रेचडनेस, ठीक है, कि रेचडनेस में रह रहे थे। ही हर्ड अ वॉइस, उसने एक आवाज़ सुनी। And it seemed so familiar to him that he went towards it. उसने एक आवाज़ सुनी और वो उसको इतनी फैमिलियर, इतनी जानी पहचानी लगी कि वो उसकी तरफ भागता हुआ चला गया। व्हेन ही अप्रोच, जब वो वहाँ पहुँचा, रपुंजल न्यू हिम, रपुंजल ने उसे पहचान लिया। And fell on his neck and wept, और उसके गले लग के उसके गर्दन पे रोने लगी। Two of her sorry tears wet his eyes and they grew clear again. और उसके जो आँसू हैं कुछ उसकी भी आँखों में गिर गए और उसकी आँखें भी साफ होने लगी। तो मतलब राजकुमार को भी अब साफ दिखने लगा। And he could see with them as before, और वो उनको भी, वो भी रुपेंजल को और बच्चों को देख पा रहा था जैसे पहले देख सकता था। He led her to his kingdom. तो फिर वहाँ जब वो लोग मिल गए एक दूसरे से और उसकी भी आँखें लौट आई, तो उसके बाद वो उन लोगों को लेके अपने किंगडम में चला गया। Where he was joyfully received, जहाँ पे सब लोगों ने उसका बहुत स्वागत किया। And they lived for a long time, और वहाँ पर वो बहुत दिनों तक रहे। आफ्टरवर्ड्स हैप्पी एंड कंटेंटेड, उसके बाद वो लोग वहाँ पर बहुत खुशी खुशी रहे। So new words were descend. Descend means to come down. Wicked मतलब कनिंग, चालाक। गेज मतलब to look for a long time मतलब घूरना। वेनोमिनस मतलब पॉइजनस, जहरीला। पियर्स मतलब to prick, inject through. Piercing होता है ना, जैसे हम ईयर पियर्सिंग कराते हैं, कुछ भी पियर्सिंग है ना, कि किसी चीज़ के थ्रू, किसी चीज़ के बीचों बीच में कुछ इंजेक्ट कर देना या कुछ होल कर देना, kind of. Lament means to regret. So I hope kids you like this, uh, chapter, this story of the beautiful Rapunzel. There were two chapters. In case you have any issue or concern, please let me know. Thank you.